माक्सवादी कम्मिनलिस्ट पार्टी का 23 राज्य अदिवेशन नाकपुर के जवार विध्यारती सभाग्रह में तारिक 20 मार्च से 22 मार्च तक आयोजित किया गया है ऐसी जानकारी पार्टी के सचेव अरुन लाटकर इन्होंने पत्र परिश्यत में दी है 23 राज्य अदिवेशन में खास तौर पर पार्टी की महासचेव कामरेट सीता राम ये चुरी उत्खाटन करेंगे ऐसी जानकारी दी गई है पत्र परिश्यत में पार्टी के वरिष्ट कामरेट गन मौजूद थे माक्सवादी कम्यनिस्ट पार्टी के नागपूर में होने वाले 23 महाराश्य राज्य अदिवेशन की जानकारी देने हेतू दिनांग 15 मार्च 2022 को तिलक पत्रका भवन में पत्रका परिशत का आयूजन किया गया अदिवेशन हेतू गटित स्वागत समीती की अध्यक्षिव विजे जाबन दिया और सचिव अरुन लाटकर ने परिशत को संभूदित किया इस प्रस वारता में कामरेट विशुनात आसाई, कामरेट आरेन पार्टने रामिश्व चरपे, अनिल ठोक पांडे, विट्टल जुन घरे, राजु अटवार भी उपस्तित थे माक्सवादी कमिनोस्ट पार्टी का 23 राजी अधिवेशन नाकपूर में 20-22 मार्च तक आयुजित किया गया है इसका उधकाटन पार्टी के महासचेव कामरेट सीतराम ये चूरी करेंगे अधिवेशन का खुला सतर 20 मार्च को दुपार एक बजे, वसंतराव देश पांडे सभाग्रह में होगा किसान आंदूलन के एक नेता डॉक्टर अशोग धवले, पार्टी के पोलित ब्यूरो सदस्य कामरेट निलुपल बसू, कामरेट नरसया अडाम, मर्यम धवले, कामरेट जीवा पांडू, गाविद भी अधिवेशन को संभोधित करेंगे आजादी के आंदूलन के 75 साल और किसान आंदूलन इन दोनों घटनाओं को केंडरी रूप से स्थान दिया जाएगा हाली में संपन देश के चार राज्यों के चुनाओं में भाजपा को मिली सफलता से यह सपर्ष्ठ है कि देश में फासिस्ट हिंदुतवादी शक्तियों की ताकत में दिन बादिन बढ़ोतरी हो रही है दूसरी और देश में आर्थिक और सामाजिक असमानता भी बढ़ रही है आम जनता पर बोज डाल कर विकास का ताना बाना बुना जा रहा है परिनाम स्वरूप महेंगाई और बिरुसकारी से जनता तरस्थ है लेकिन इस परिस्तिती में भी जन आंदोलन से सरकार को जुकाया जा सकता है यह बात किसान आंदोलन ने सिद्ध की है इस अधिवेशन में मजबूर किसानों के जन आंदोलन मजबूत करने की दिशा में भी चर्चा होगी इसका उद्गाटन करेंगे उसके बाद कमरेट लियुलत्पल बसू जो हमारे सेंट्रल के पॉलिटिवीरों मेंबर है वह उपस्तित रहेंगे कमरेट जिवापंडों गावी किसान आंदोलन के माध्यम से जो मशूर हुए तुरे देश में डाक्टर अशोप डवडे वो भी इसमें रहेंगे कमरेट जिवापंडों गावी कमरेट नरसय आडम मरियम डवडे यह सब यहां पर मार्ग दरिशन करने के लिए उपस्तित रहेंगे सबसे महतोपुर्ण बात जो है कि देश में मोधी सरकार की निकियों के चलते जो आर्थी का समान था खासता और पर उसके चलते हुए समाजी का समान था उसके बाद माहिंगाई बेरोजगारी यह जो सवाल जनता के सामने खड़े हुए उसी प्रकार कामगार कर्मचारी और किसानों के सवाल इसके बारे में इस अदिवेशन में चर्चा होंगी पत्रकार भवन से संजे मीरे बीसीन न्यूस नाकपुर